आदिन दाना विर्मनी सिखा पदंस्माधियानी धमपद गाथा कथा नमबर 63 या 68 ये जो कथा है ये बिम्बी सार के समय की है और बिम्बी सार को एक व्यक्ति माला बेसा था फूलों का जो सामान है वो बेसा था मालाकार यानि कि जो माला बनाता था या माला जैसी चीजें फूलों की बनाता था आपने हेमा मालनी का नाम सुना होगा जो हेम है उसको पाली में सोना बोलते हैं यानि गोर्लन जैसी चमकती चीज और मालनी जो बोलते हैं जो माला पहनती है यानि उसको मालनी बोलते है और जो व्यत्ती होता है आदमी होता है उसको माला धर या माला धीपती बोलते है ये कहानी सुमन मालाकार की है सुमन मालाकार बिंबी सार को राजा बिंबी सार को रोज फूल बेसा था जैसे माला चुम्टक या पुफु चुम्टक बोलते हैं बुके को और माला चुम्टक बोलते हैं गजरे को तो वो सारे के सारे फूलों की रासी यानि फूलों का धेर या फूलों की माला तो सारी उनको बेसा था यह उसका रोज का पिशा था, रोज जाके बेचना है और पैसा लेना है, उसको इससे बड़ा राग हो गया, बड़ा लगाव हो गया, वो पूरी सुबह उटके सुबही चार बजे जाता था, बहुत सारे फूल तोड़के लाता था, और फिर उनको बना के और बहुत तही से उनको देखियाता था, यह लालज उसका दिन पर दिन बढ़ गया और उसको यह लगा कि कहीं कोई और फूल वाला ना आ जाए, मेरी रोजी रोटी ना मारी जाए, इसलिए वो उस काम के लावा कोई और काम जीवन में सोच ही नहीं पाता था, एक दिन वो अपने काम में मग भगवान बुद कहीं देशना दे रहे हैं, उसे लगा कि यहां इतने सारे भिक्वे हैं, भगवान कुछ कह रहे हैं, तो सुनना चाहिए क्या है, एक सेकंड लिए वो ठहरा और वो एक सेकंड उसकी जिन्दगी को बदल गया, उसने जो वो देशना सुनी और जो उसने भग कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रशान नहीं, राग उसका जाता रहा, उसको इतना ज़्यादा कितना कितना हुई, इतनी जड़ जाता भाब भिवर हुआ हो, कि उसने वो सारे जो फूल और जो मालाएं थी, वो भगवान बुद्ध के पैरों में डाल दी, उन पर परसा दी, अ या कोई खुशू का सामन लगाते वो हैं, या कोई गंध है, उन से कोई लेन दर नहीं, वो बहुत दूर होते हैं, गंध उन्हें ना छूती है, ना माला के रंग या फूलो के रंग उन्हें आकशित करते हैं, वो देखते सब हैं, मगर कोई चीज उनके मन में आकशित नही मिले, ख़वर मिली कि जो फूल राजा विम्भी सार को लिए लेके आता था, वो उसने भगवान बुद्ध के उपर चड़ा दिये, दे दिये, उनको उनके उपर गिरा दिये, राजा विम्भी सार को की स्वतापन था, वो समझ गया, उसने उसको बुराया सुमन मालाकार को, और सुमन मालाकार को उसने उस दिन के फूल के पैसे दिये। क्योंकि राग निकल गया अच्छाई होगे तो अच्छाई का रिजल्ट भी तुरंत आ गया। राजा शमदार था। उसने उनके इस क्रत्य को बहुत अच्छा क्रत्य बताते हुए कहा। कि ये जो क्रत है ये इतना अच्छा क्रत आपने किया है इसके लिए आपका शुक्रिया है। ये बात भगवान बुद्ध के साधने में आई कि ऐसे ऐसे उसको पैसे दिये। बिक्कों ने उसे पूछा कि ये क्या हुआ जबकि राजा को गुष्टा करना चीए था, राजा को दंड देना चीए था, कि राजा के फूल उसने बिक्कों पचला दिये या बिक्कों को नशावर कर दिये और वहां तो उसको इनाम मिला। तब भग्वान बुद्ध ने ये गाथा कही, गाथा नमबर 68 साध्व नानुतप्ति का मतलब है नै अनुतप्ति यानि कि वो जो काम है जो सही किया हुआ है उसे करके अगर नै अनुतप्ति अगर कोई नहीं तपता है अनुसार नहीं तपता है का मतलब है कि उसको गर्मी नहीं आती है उसको पचाताप नहीं आता है उसको रिग्रेट नहीं आता ह यस पती तो सुमनो यस माने इसके लिए जो की जिसका और पती तो सुमनो माने प्रसंचित से सुमनो प्रसंचित से सुमनो का यहाँ दो मतलब है यानि कि प्रसंचित से जो सुमन ने काम किया वो या प्रसंचित से जो सुमन वाने फूल है वो तो यहाँ दो तरह से हैं यानि सुमन का मतलब है प्रसंचित से और सुमन से अच्छे मन से और सुमनों का जो मन है इसका मतलब है सुमनों ने जो प्रसंचित से ये काम किया विपाकंग पटी सेवती विपाकंग पटी सेवती का मतलब है उसको करने के बाद कोई भी प्राचित नहीं होता, कोई भी दुख नहीं होता और उसके परणाम भी अच्छे आते हैं जिनका आजमी सेवन करता है यह इस कहानी का अर्थ है सार है, दरसल माला बनाने का जो काम है वो बुद्ध के समय और बुद्ध से पहले बहुत जादा भारत में होता था इसलिए पुरा पूरा फूलों के लिए ही समर्पित है, फूलों के रंग और फूलों की माला फूलों का गच्छा और फूलों की गंध और फूलों का गंध का टाम क्योंकि गंध भी बेचने वाले लोग बहुत सारे हुआ करते थे पहले एक जिक्र आ चुका है धंपत के अंदर जो गंध का ब्यापार करते थे जिनको गंधी बोला करते थे या गांधी आज भी समय बोला जाता है तो ये जो फूल बेचने वाले लोग थे ये जंगलों से फूल लाया कटते थे और इसकी गजरा माला बनाके पहना कटते थे जो आदमी पहनता था उसको माला धारी या माला धर बोलते थे और जो महीरा पहनती थी उसको मालनी बोलते थे मालनी यानि अगर सोनी किया तो है मालनी होगी या पुफ है तो पुफ मालनी होगी या जास्मीन अगर पहनती है तो वो उसी के साथ से जास्मीन की मालनी होगी तो उसको मालनी बोलते थे माला के जो बहुत सारे हैं क्योंकि धागे को गुणे बोलते हैं यानि कि जो माल सब्द है, माल सब्द है वो इसी से बना हुआ है, एक सब्द तो है माल, पाली के अंदर, माल का मतल़ होता है आंगन, जो आप ये देखते हैं कि ये माल, जो आज बड़े-बड़े सहरोगंदर जिसको हम माल बोलते हैं, M-E-L-L, ये दसल्ट पाली का सब्द ह जिसको माल बोलते हैं, माल का मतल़ है चोड़ा आंगन या पड़ा आंगन, इसको माल बोलते हैं, और अगर इसमें माल बोलते हैं इसको, आधा ले ओड़े बोलें माल, तो ये हो जाता है माला, यानि माल एक हम उसको भी बोलते हैं, जैसे मुंबई के इंदर बोल जाता है, कौन से माले पर रहते हो यानि कौन सी मंजले पर रहते हो कौन सी स्टोरी पर रहते हो या कितने तल्ले की बिल्डिंग है आपकी कितने उसके फिलोर है तो माल जो सब्द है वो माले के लिए विस्तमाल होता है और अगर एक तल्ले के एक माल के उपर नहीं करते थे, खेत में जो काम करते थे वो किस्सक करते थे, कस्सक करते थे यानि किसान करते थे तो माला जो सब्द है इसके बहुत सारे आंधपरडेस में लोग मिलेंगे जो माला हैं माला सब्द की एक जाती भी है जो माला बनती है और माली सब्द की विक जाती है माली सब्द पाली में नहीं है मगर माला बनाने वालों को ही माली बोला गया है इनको मालाकार से माली का नाम दिया गया है ये बहुत पुराने काम करने वाले हैं कि जो बुद्ध हैं उनके समय तो कोई जातिया होती नहीं थी मैंने अगर माला बनाना सुरू कर दिया तो मैं माला कार हो गया अगर मैंने कोई लकडी का काम सुरू कर दिया तो मैं कट कार हो गया जैसे कट मंडू होता है कट मंडप जैसे कट काठ मांडू आपने सुना होगा नियापाल की राज दानी तो उसको कठ मंदप से बना हुआ याinaire कि जो कास्ट का है लखडी के मंदप में बड़े मंदप बने हुए हिसको काठ मांडू बोलते नहीं है तो मैं किसान का काम करूँगा तो मैं खेतिया हर हो जाओंगा खेतिया का मतलब है छेतिया बाद में बोला जाता था खेतिया का मतलब छेतिया तो मैं छेतिया हो जाओंगा और मैं छत्रिया हो जाओंगा जो करेगा वो मलाकार और जो कोई और काम करेगा तो फिर उसी के हिसाब से उसका नाम परता था ये उस समय की पूरी सामवाजी के रचना है और ये बहुत बड़ी अदर रचना थी इसमें जाती विवस्ता उन दिनों नहीं थी जाती विवस्ता तो लगबग अभी 600-700 साल पहले डवलप हुई है धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हें की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेणं गच्छामूँ संगं सरेणं गच्छामूँ बूतियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामूँ बूतियं पी बुद्धं सर्मं गच्छामूँ बूतियं पी दम्मं मर्सेणं गच्छामूँ बूतियं पी दम्मं सर्मं गच्छामूँ बूतियं पी संगं सर्मं गच्छामूँ बुखियं पी सन्यम सर्णं कच्छामी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी बुद्धं सर्णं कच्छामी ततियं पी सन्यम सर्णं कच्छामी कामे सुमिच चरविर्मनी सिखापदं स्माधियामी